Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis। आज चैनल शुरू करने से पहले मैं आप सबको thank you बोलना चाहता हूँ। Thanks to all my subscriber for the support and trust. आज आपको जानकर खुशी होगी, बहुत खुशी होगी कि हमारा जो चैनल है वो 1000 प्लस सब्सक्राइबर हो चुका है। एक वन के प्लस, अगर आप मेरे जाके सब्सक्राइबर देखेंगे तो वन के प्लस हो चुका है। And to be very honest, I just want to thanks to every subscriber. और ये लाइन मैं सौ बार बोल सकता हूँ और जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि ये आपका अपना चैनल है, तो डेफिनेटली ये कॉन्ग्रेचुलेशंस हर एक सब्सक्राइबर के लिए भी जाता है। उम्मीद करता हूँ कि जैसे आप मुझे सपोर्ट कर रहे हैं वैसे नए व्यूअर्स भी सपोर्ट करेंगे, वीडियो ज़रूर देखेंगे, ज़्यादा देखेंगे ताकि उनको समझ में आएगा जो चीज़ यहाँ मिलती है वो कहीं बाहर नहीं मिलता है। क्योंकि मैंने अपना जो वीडियो स्टार्ट किया था दिसंबर एट टू थाउजेंड टू ज़ीरो पे किया था, तब मैंने पहला वीडियो दो मिनट का बनाया था और एक ही बात बताई थी कि अगर आप किंग ऑफ स्टॉक मार्केट बनना चाहते हैं तो definitely you have to work on support and resistance. मैंने अभी तक जितने भी वीडियोस बनाए उन सब पे मैंने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे सबसे ज़्यादा आपको प्रेशर दिया है, सबसे ज़्यादा आपको हैमरिंग करने की कोशिश की है। मेरे चैनल की जैसे मैं आपको यूएसपी भी बताता हूँ कि मैं डेट के साथ वीडियो बनाता हूँ और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूँ। साथ में दूसरी बड़ी यूएसपी ये ऐड है कि उसमें मैं हर संडे को आपको प्रीव्यूज़ भी देता हूँ, जिसमें आप अगर कंपेयर करेंगे 80% ऑफ शेयर अपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में घूमते हैं और 20% 10 से 20% जाते हैं या तो सपोर्ट तोड़ के नीचे या तो रेजिस्टेंस तोड़ के ऊपर। अगर आप मेरा चैनल रेगुलरली देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको ये बात समझ में आ गई, चाहे वो बड़े से बड़ा शेयर हो या छोटे से छोटा शेयर हो। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जैसे दिसंबर आठ को मैंने चैनल स्टार्ट किया था, पहला वीडियो मैंने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे बताया था। उसके बाद मैंने जो वीडियो बनाया था वो UPL पे, जहां पे मैंने दिसंबर मंथ में जो जो टारगेट्स दिए थे मार्च 2021 का, उनमें नाम आता है UPL, HAL, Indiabulls और Bombay Dyeing. UPL उस दिन मेरे को याद है जिस दिन मैंने UPL का वीडियो बनाया था उस दिन वो अठारह परसेंट, सोलह परसेंट नीचे गिरा था, अराउंड 410 से 415 में था वो। और उस दिन सब लोगों ने शेयर बेचा था। उस दिन मैंने वीडियो बनाया था और आप लोगों को बोला था कि ये नीचे नहीं जाएगा, इसका टारगेट मार्च तक 600 होगा। और आज देखिए मार्च का महीना है और ये 600 पे है। तो आप खुद एनालिसिस कीजिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ वो सही हो रहा है या नहीं। जहाँ पे हर कोई यूट्यूबर सेल आता है तो लोगों को बोलते हैं कि भाई सेल कर दो, सेल कर दो, प्रॉफिट बुकिंग हो गई, बाई हो रहा है तो बाई करो, बाई करो। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में काम करो। अगर आपका स्टॉक जैसे 10% स्टॉक में है ऊपर चला गया, प्लीज़ चलती हुई ट्रेन के पीछे अगर पकड़ोगे तो क्या होगा आपको भी मालूम है, वही चीज़ शेयर में होता है। अगर एक प्राइस बहुत ऊपर बढ़ रहा है आप उसको कैच कर रहे हो, आप अगर ऊपर चले गए तो आपको बहुत खुशी होगी, लेकिन जब आप गिरोगे तब सबसे ज़्यादा तकलीफ सिर्फ और सिर्फ आपको होगी। तो ये बात का हमेशा ध्यान रखो। इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि मेरी वीडियो पूरा देखा कीजिए, बहुत टिप्स रहता है उसमें, और जब आप पूरा वीडियो देखोगे तब भी वो चीज़ समझ में आएगी। बात करते हैं मेरे दूसरे शेयर के बारे में जिसका नाम है HAL हाल। तब इसका वैल्यू था 866, दिसंबर फर्स्ट वीक का ही ये भी है, दिसंबर 8 से 15 के बीच में। और आ, मैंने टारगेट उसमें भी आप जाके मेरे लिंक पे भी देख सकते हैं, ये ऊपर दिए हुए लिंक पे भी देख सकते हैं, मैंने टारगेट दिया था 1000 और आज आप जाके देखिए कि हाल अभी किस प्राइस में है। ये वाले शेयर का भी टारगेट अचीव। थर्ड में बात करते हैं इंडिया बुल। सबसे ज़्यादा जो कहते हैं कि अप एंड डाउन्स होता है वो इंडिया बुल्स में होता है। इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लिए सबसे बेस्ट शेयर है। बढ़ गया तो अच्छी बात है, रेजिस्टेंस में सेल करो, सपोर्ट पे बाई करो। अगर आप एक महीना दो महीना में देखेंगे तो आप खुद देखना कितने बार ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच में घूम रहा है। ओके, अब इंडिया मार्ट का, सॉरी इंडिया बुल्स का जब मैंने आपको वीडियो बनाया था तब ये था 203 पे, तब मैंने इसका टारगेट 225 ही दिया था और आज आप देखिए कहाँ पे है इंडिया बुल्स का शेयर 4, तो उसके भी टारगेट अचीव हो गए हैं। अब देखते हैं बॉम्बे डाइंग। बॉम्बे डाइंग का मैंने आपको टारगेट दिया था हंड्रेड रुपीज़, बट अनफॉर्चुनेटली वो हंड्रेड तो टच नहीं किया, बट कहाँ पे है ये आप जाके ज़रूर देखिए। बट उस टाइम था ये सेवेंटी सेवन रुपीज़ में। तो आउट ऑफ फोर जहाँ पे मैंने रिटर्न पे दिया था कि दिसंबर में इसके टारगेट ये हो जाएंगे, आप देखिए ये कहाँ कितने अचीव हुए हैं। अब बात करते हैं इसको छोड़ के मैंने आपको एच ए सॉरी भेल पे वीडियो बनाया था। भेल उस टाइम था अराउंड थर्टी फाइव रुपीज़ समथिंग, मैंने उसको लॉन्ग टर्म के लिए बोला था। आज आप देखिए भेल कहाँ है विद इन थ्री मंथ्स। मैंने दिया था आपको येस बैंक के ऊपर भी वीडियो बनाया था। येस बैंक मैंने आपको बताया था वो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, तो वो अभी उस प्राइस से तो कम ही चल रहा है, अराउंड सिक्सटीन रुपीज़ या एटीन रुपीज़ था, अभी शायद कम ही है उससे। उसके बाद मैंने वीडियोज़ बनाए थे एचआर मोटर पे, उसका आपको सिंपल स्वीट चीज़ बताई थी कि एचआर मोटर में आपको जब भी, भी करना है गिरावट पे एक एस आई पी लो और चुपचाप बैठ जाओ। उस पर आपको अगर बहुत पैसा है तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में करो, और एल्स पूरे महीने में जब वो गिरता है वो एक दिन उसको उठाओ और अपने पोर्टफोलियो में धीरे धीरे करके ऐड करते जाओ और फॉर ए लॉन्ग टर्म उसको रख दो अपने पास। उम्मीद करता हूँ आप वो सारी वीडियो देख रहे रहेंगे, देख रहे रहेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैं कोई भी कोई भी शेयर का वीडियो आपको न्यूज़ बेसिस पे नहीं बनाता हूँ कि भाई यहाँ पे ये न्यूज़ आई है ये शेयर बढ़ जाएगा या ये न्यूज़ आया ये शेयर कम हो जाएगा। मैं आपको सिंपल स्वीट में बताता हूँ, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस सबसे इम्पोर्टेंट है। इतने सारे शेयर अवेलेबल हैं, आपको एक शेयर के ऊपर डील करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप आराम से शेयर ढूंढिए जो सपोर्ट लेवल पे मिल रहे हैं। इससे याद आया, मैंने तीन चार दिन पहले वीडियो बनाई थी ए आई ए इंजीनियरिंग, मैंने आपको बोला था उसको वॉच करने के लिए। कल का क्या मैं नहीं बता रहा हूँ, मैंने आपको तीन चार दिन पहले जो चीज़ बताई थी वो एटीन हंड्रेड के आसपास अवेलेबल था। आज देखिए वो अराउंड नाइनटीन सेवेंटी तक टच करके नाइनटीन हंड्रेड पे है। मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस उसमें भी दिया था, तो आप सपोर्ट में बाई करते तो आप रेजिस्टेंस में सेल करके भी निकल सकते थे। ओके, सो मैं आपको कोई भी वीडियोस सिर्फ बोलने के लिए नहीं बोलता हूँ, मैं आपको जब बताता हूँ कुछ एनालिसिस करके बताता हूँ। और इवन मैं फिर भी आपको बोलता हूँ कि मैं किसी को बाई या सेल का रिकमेंडेशन तो नहीं देता, बट डेफिनेटली सजेस्ट करता हूँ कि अगर आप स्टॉक्स को सपोर्ट में खरीदेंगे और रेजिस्टेंस में सेल करेंगे तो आप एट्टी परसेंट प्रॉफिट में ज़रूर रहेंगे। और ट्वेंटी परसेंट जो आपका लॉस है अगर उसको भी निकाल देते हैं, कितना हो गया आपका eighty percent profit, twenty percent loss, यानी कि हो गया आपके सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट। अब आप लोग खुद सोचिए कि अगर आप सिक्सटी परसेंट प्रॉफिट में हैं तो अच्छा है या नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। और जैसे मैं आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस दे के सपोर्ट कर रहा हूँ उस तरह आप लोग भी कीजिए और हमारे चैनल को और आगे तक बढ़ाइए। अब नेक्स्ट टारगेट टू थाउजेंड के का है, उम्मीद करता हूँ बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगा हमारा। और आपको कोई भी डाउट है मेरे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखिए, कोई भी शेयर के ऊपर वीडियो बनाना है वो चीज़ भी हमारे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखिए। और मैं, आपने भी देखा रहेगा मैंने अभी तक जितने भी वीडियोस बनाए हैं बहुत सारे उनमें से सब्सक्राइबर डिमांड पे भी मैं बनाता हूँ। और अगर कहीं से मैं भूल जाता हूँ, स्किप हो जाती है, तो प्लीज़ मेरे को रिमाइंडर दीजिए। मैं उसके लिए आप लोगों को सॉरी भी बोलता हूँ अगर मैं आपको नहीं बना पा रहा हूँ, बट डेफिनेटली आप मेरे को कमेंट बॉक्स पे फिर से रिमाइंडर डाल दीजिए, मैं जल्द से जल्द उस पर भी वीडियो बना दूंगा। Thank you very much, have a nice day.